में इन्हों ने हमसे बोला है carry out the following divisions okay so 28 x to the power 4 divided by 56 x तो बहुत easy है इसको हम लिखेंगे 28 x to the power 4 और divided by का मतलब क्या होता है अपॉन का sign लगाओ ऐसे लाइन ड्रो करो और नीचे क्या लिखोगे 56 x करेक्ट अब कुछ नहीं करना है बच्छो 28 के प्राइम फेक्टर कर लो वैसे तो मुझे पता है बहुत सारे बच्चे इसको डिरेक्ट कर ले रहे होंगे वो डिरेक्ट करके दिखाऊं देखो कैसे पहले आप इसको डिरेक्ट कर लीचे इसको लिखो 28 इंटू एक्स की पावर 3 को आप एक्स की पावर 1 इंटू एक्स की पावर 3 लिख सकते है अपॉन में आप देखिए 56 को क्या लिख होगे 2 इंटू 28 क्या होता है बटां 56 है ना इससे क्या फाइदा है 28 से 28 कामन फेक्टर है ना नूमरेटर में 28 इंटू एक्स कैंसल हो जाएगा और सीधे आप देख सकते बच्चो आपका आजएगा इसको आप क्या लिख सकते हो जभी भी अपॉन में 2 होता है ओपर आपको कोई expression या variable दिखाई पड़े तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो एक्स क्यूब का coefficient कुछ नहीं है क्या मानेंगे 1 तो 1 अपॉन 2 और इंटू में क्या जागा एक्स क्यूब आप इसको ऐसे भी या सकते हो ठीक है सो यह आपका आंशर आगया ऐसे करने आप ऐसे कर लों अगर आप को पूरा प्रासेस करना पूरा प्रासेसरक स्वालो कर लीचे कैसे बचल ध्याम भी तीएट के Pr tam factor कर लीज ए ठीक 28 निंटारे यहां पर मैं क्या कर रहा हूं इसको ऐसे भी कर सकते हूं 28 को लिखोगे टू इंटू टू इंटू करेक्ट सेवन इंटू एक्स की पावर फोर को इतना इगा लिखान के टू इंटू इंटू सेवन इतना यह सेवनुए और आपको आने वाल रहे है तू से टू कैंसल। से टू कैंसल यह सेट से सवन बच्चों कैंसल ओगया उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर x से x cancel हो जाएगा और यहाँ पर बच्छों ध्यान दे x into x into x कितना हो जाएगा x cube और denominator में क्या बच गया 2 जिसको आप क्या लिखोगे x cube upon 2 का आप 1 upon 2 into x cube भी आप इसको लिख सकते हो ठीक है so this is your final answer okay please note कर दीचे